Hello guys, welcome to Studyphilia Education. So दोस्तों, आज हम स्पेन की जो सीरीज को है इसको कंटिन्यू करते हुए उसके important facts पार्ट फाइव को डिस्कस करेंगे। सो, इस पार्ट में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम इसमें स्पेन के एथनिसिटी, कम, ethnic composition को पढ़ेंगे, रिलीजन इन स्पेन पढ़ेंगे और कौन-कौन सी languages हैं, ऑफिशियल languages हैं, उन सभी को आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है। सो आई होप uh, आप सभी को uh, काफ़ी अच्छी uh, लग रही होंगी वीडियोस, काफ़ी हेल्पफुल हैं आपकी स्टडी में, खासकर JNU की प्रिपरेशन में। काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे हैं और अभी रिसेंटली मैंने देखा काफ़ी बच्चे एक्टिव हो चुके हैं और वो काफ़ी अपना पार्टिसिपेट कर रहे हैं uh, मिलजुल के। तो आगे हम इस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं, है ना। और हाँ, अभी किसी के भी डाउट हो, any question, any doubts, you can ask any time, right. So we can start right now. आगे बढ़ते हैं, फिर आगे हम देखते हैं क्या-क्या सारी चीज़ें हैं। और सब जितने भी बच्चों की क्वेरी थी, जो भी क्वेश्चंस हैं वो कमेंट कर रहे हैं, मैं उनके मैं जवाब भी दे रहा हूँ। कुछ बच्चे हैं जो मुझे कॉल भी कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली मेरे आ, घर में आ, मेरे आ, खुद के बड़े भाई की शादी थी, तो थोड़ा सा मैं बिज़ी हो गया हूँ, आ, हो गया था, but right now I am I feel free. So अब आती रहेंगी वीडियोस। मैं शाम को अपना मटेरियल रेडी करके मैं मॉर्निंग में रिकॉर्ड करके आप अपलोड कर दिया करूँगा। तो इसके लिए नो वरी, आपके आ, कोई भी बच्चा अगर कंफ्यूजन में हो, डाउट में हो या वरी हो कि कोर्सेज कंप्लीट होगा या नहीं, मैं सारी कंट्री कंप्लीट कराऊंगा या नहीं, तो मैं अश्योर करता हूँ मैं सारी कंट्री कंप्लीट कराऊंगा और अच्छे से कवर कराऊंगा। ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम पास में आ रहा मैं फटाफट भगा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जिस पेस में हूँ उसी पेस में, बट आप लोग अपनी भी तैयारी मजबूत रखें, खासकर इंग्लिश, क्योंकि मैं इंग्लिश पढ़ा नहीं रहा हूँ और उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो डाली हुई है इंग्लिश की कि आपको कैसे प्रिपेयर करना है, है ना। तो I hope सभी बच्चों बच्चों को पता होगा, नहीं पता है बच्चों तो आप होम पे जाएंगे Studyphilia Education के चैनल के, तो वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगी। मैंने वहाँ पे एक तरीके से फीचर कर रखा है, ठीक है। और उन बच्चों को मैं ज़रूर कॉल करूँगा जिनके अपने कुछ डाउट्स हैं, नो वरी, ठीक है। तो मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पे मैं आपको एक जियोग्राफिकल क्वेश्चन है या एक टॉपिक है, उसको मैं डिस्कस करूँगा, वो क्लियर करूँगा आपके साथ। ये एक लोकेशन है दोस्तों, साउथ Spain में, Spain, साउथ Spain के Spain में नहीं है, ना ही Spain का पहले कभी ये पार्ट हुआ करता था, बट अभी नहीं है। तो मैं बात कर रहा हूँ Gibraltar की। Gibraltar आपने देखा, सुना ही होगा ना, स्ट्रेट ऑफ Gibraltar, वो भी अभी हम मैपिंग करेंगे तो और अच्छे से हम समझेंगे, राइट। सो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, Gibraltar पहले कभी Spain का पार्ट हुआ करता था, ठीक है। अभी और अब ये किसको बिलोंग करता है? ये करता है ब्रिटेन को, because क्योंकि एक आ, लड़ाई हुई थी जिसको बोलते हैं वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन, है ना। जब वॉर हुआ था इसमें एक ट्रीटी हुई थी between Great Britain and Spain. उस ट्रीटी का नाम आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने हाईलाइट कर रखा है, ट्रीटी ऑफ उट्सरेस इस नाम से, जिसमें क्या हुआ, Gibraltar जो है ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट बन गया। इस और Gibraltar इतना महत्वपूर्ण क्यों है दोस्तों? इसकी एक इम्पोर्टेंस है, इसकी लोकेशन है और टूरिज़्म भी है यहाँ पे, कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें भी हैं, वो हम देखते हैं। तो अभी इसको देखते हैं ये है कहाँ। ये तो हमें क्लियर हो गया कि Gibraltar जो है ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट है और ये ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटोरी है, ठीक है। और ये कहाँ पे है? Spain के साउथ कोस्ट पे पड़ता है, है ना। कोस्टल एरिया जो होता है, समुद्र का किनारा, है ना, वहाँ वहीं पे पड़ता है। अभी मैं आपको मैप करूँगा, इसके लिए नो वरी। और ये इसको डोमिनेट क्या करता है, वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा रॉक ऑफ Gibraltar के नाम से जाना जाता है, अभी मैं दिखाऊंगा। तो उस डोमिनेट करता है और जिसकी हाइट है अराउंड 426 मीटर, है ना, लाइमस्टोन रिज है। और यहाँ पे सबसे पहले जो Moors थे लोग, जो मिडिल एजेस में आए थे, वो सेटल हुए थे। बाद में Spain को जो रूल रूल किया था ब्रिटिश ने बिटवीन अराउंड एटीन सेंचुरी में, लगभग यहाँ पे लिखा ही हुआ है सेवनटीन थर्टी एटी में, देख सकते हो। बाकी यहाँ इसको फोर्टी फाइव भी किया गया था, फोर्टिफिकेशन, है ना। क्यों फोर्टीन सेंचुरी में किया गया था? मूरिस जो कैस्टल है वहाँ पे, अभी मैं दिखाऊंगा भी, यहाँ पे नहीं है, उस कैस्टल को मैंने इमेज में नहीं डाला, बस कुछ इंपॉर्टेंट कैस्टल भी हैं जो वहाँ पे बनाए गए थे एटीन सेंचुरी के, है ना। जैसे ग्रेट सीज टनल्स भी बना हैं वहाँ पे, खैर मैं टनल तो मैंने नहीं डाला यहाँ पे, है ना। तो जिसको एक्सपेंड किया गया था वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे। और मेरा एक क्वेश्चन था आप सभी से होमवर्क कि Spain क्या कभी पार्ट रहा था वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू का? तो अगर आप इसका सीधा सा आंसर चाहते हो तो मैं आपको बताऊं दोस्तों कि वर्ल्ड वॉर वन और ना ही वर्ल्ड वॉर टू में कभी पार्टिसिपेट ही नहीं किया है ना Spain. अब यहाँ पे बात आती है ये फिर टनल वगैरह क्यों बनाए गए थे, है ना, क्योंकि आप खुद देखिए एटीन सेंचुरी एंड ऑल सारी चीज़ें ये तो थी, है ना। ये पहली बात तो वर्ल्ड वॉर वन या वर्ल्ड वॉर जब टू छिड़ा हुआ था या वर्ल्ड वॉर टू का टाइम समझ लीजिए, ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी होने के कारण, क्योंकि ब्रिटेन ब्रिटेन की टेरिटरी थी, तो इसलिए यहाँ पे ब्रिटिश जो थी ट्रूप्स यहाँ पे डिप्लॉयड भी थे और उन्हीं और इसी तरीके से फोर्टिफाइड भी था। और फोर्टिफाइड इसलिए था क्योंकि किसी भी कंट्री को बचाना है बाहर के आक्रमण से, बाहर के, है ना, इन्वेजन से, तो फोर्टिफिकेशन ज़रूरी होता है, है ना। तो थोड़ी देर आप रोक सकते हो। आपने मूवियों में भी देखा होगा कि बड़े बड़े फोर्टिफिकेशन है एंड ऑल, जैसे चाइना का ग्रेट वॉल है तो चाइना को बचाता है। और ऐसे ही हमारे हिमालय है नेचुरल, बोल सकते हो natural fortification between China and India, Nepal. तो काफ़ी मुश्किल होता है वहाँ के लोग पार करके आए, है ना, हिमालय को, तो इतना इजी नहीं है। सो इस तरीके के हैं चीज़ें, इतना डीप डाइव नहीं करना, बट आपको बस इतना इस इस टॉपिक से इतना समझना है, Gibraltar जो है वो ब्रिटेन का पार्ट है, है ना, सिंपल सी बात है। और ये कैसे है वो मैंने आपको बता दिया है, है ना, क्योंकि आ, इस, स्पेन इस, स्पेन को स्पेन ने ब्रिटिश को दे दिया था एटीन सेंचुरी में, सेवनटीन थर्टीन में ये ब्रिटिश को बिलोंग किया गया था। और वो कैसे हुआ था, क्योंकि वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन हुआ था जिसमें एक ट्रीटी साइन की गई थी, है ना, तो फिर वो ग्रेट ब्रिटेन को दे दिया गया था। तो इतनी सी बात है। आई होप ये ब, ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी, है ना। और यहाँ पे जो रॉक है उसको अभी हम देखते हैं और इसकी हम चले मैपिंग भी करते हैं Gibraltar की। तो जिस रॉक की मैं बात कर रहा था ये थोड़ी सी दूरी पे है, समुद्र के दूरी से। यहाँ पे शहर भी बसा हुआ है, आप देख सकते हो, और काफ़ी डोमिनेट करता है, जैसे मैंने बताया था। Gibraltar बहुत बड़ा नहीं है बट है बड़ा, छोटा सा है Gibraltar. चलो आपके लिए क्वेश्चन है, आप मुझे Gibraltar का एरिया बताओगे कितना लैंड एरिया है, है ना। तो टोटल लैंड एरिया आप बताइएगा, क्यूरोसिटी है जानने के लिए, क्योंकि मैंने छोटा बोला था, आप बताओ कितना है, तो आपको समझ में आएगा इस इन रिस्पेक्ट ऑफ स्पेन कि कितना छोटा है, है ना। तो ये ये है rock, the rock of Gibraltar. और Gibraltar पे यहाँ पे टूरिज़्म बहुत ज़्यादा है और स्पेन के लोग जब भी देखते हैं तो उनको लगता है कि ये हमसे बिलोंग करता है, ये हमारा पार्ट होना चाहिए। और ऑलवेज टसल चलती रहती है कि ये हमें वापस से दे दिया जाए Gibraltar. पर अगर देखा जाए Gibraltar, वहाँ पे एक बार रेफरेंडम भी कराया गया था, आई गेस वो ईयर नहीं पता मुझे, होगा मैं ज़रूर बताऊँगा, जहाँ पे Gibraltar के लोगों ने खुद ही कहा था, वो चाहते हैं कि वो पार्ट होना चाहते हैं ग्रेट ब्रिटेन के, क्योंकि वो सारी सुविधाएं हैं जो ब्रिटेन की उन्हें मिलती हैं। अगर वो ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट नहीं रहते तो उनकी वो सारी फैसिलिटी छीन ली जाएंगी, चाहे वो एजुकेशन के मामले हो, तो वहाँ पे जॉब के मामले में हो, या लंदन या यूके में जाके, तो वो चीज़ें उनको नहीं मिल सकती ग्रेट ब्रिटेन में जाके, है ना। तो ये चीज़ आई होप क्लियर है। तो अगर आपके अंदर थोड़ी सी क्यूरोसिटी है थोड़ा और आप और जानिएगा Gibraltar के बारे में, और कोई भी बच्चा है जिसको और अच्छे से पता है Gibraltar के बारे में, कमेंट बॉक्स में और लोगों को बता सकता है और लिख सकता है, है ना। अगर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट पता है आप वो भी कमेंट बॉक्स में बताएं। और पिक्चर है ये थोड़ा सा आ, हवाई एरिया से, मतलब ये कह सकते हो थोड़ा ऊंचाई से लिया गया है। आप रॉक ऑफ Gibraltar को देख सकते हो, ये सिटीज़ देख सकते हो, है ना, कुछ पोर्ट्स होंगे आसपास में, है ना। यहाँ पे देख सकते हो कि कैसे ये घिरा हुआ है। बाकी ये सी है और मेडिटरेनियन सी है, वो भी अभी मैं आपको दिखा दिखाऊंगा, है ना। चलो आगे एक पिक्चर और देखते हैं, the rock of Gibraltar, see this. यहाँ पे पूरा शहर है, ये द ये रॉक ऑफ Gibraltar है। अब यूरोप के मैप पे देखते हैं। पहले हम यूरोप का मैप समझते हैं कि Gibraltar है कहाँ। ये है यूरोप, है ना, जिसमें आ, कुछ पार्ट रसिया का आता है, है ना, और अराउंड सेवेंटी परसेंट लोग यूरोप में ही रहते हैं। यूरोप के जो रसिया का पार्ट यूरोप में आता है वहाँ पे रहते हैं लोग। इवन रसिया के काफ़ी जो सेवेंटी परसेंट लोग हैं खुद भी अपने आप को यूरोप का पार्ट मानते हैं, ना कि एशिया का। सो ये है स्वीडन, ये है नॉर्वे, ये है फिनलैंड, ये है बाल्टिक नेशंस। फिर यहाँ पे आते हैं, आप देखोगे यहाँ पे पोलैंड है, ये जर्मनी जो हमने पढ़ा था, अगेन ये है फ्रांस, है ना, और ये है ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन। इसको अगर आप ऐड कर लो नॉर्दर्न आयरलैंड को तो बन जाता है यूनाइटेड किंगडम। तो अब यहाँ पे फ्रांस के वेस्ट में बे ऑफ इसके है और साउथ में है Spain, है ना। Spain के यहाँ पे साउथ में है, बिल्कुल कॉर्नर पे अगर देखोगे साउथ में, यहाँ पे पड़ता है आपका Gibraltar, और ये है पोर्चुगल, ये वेस्ट में Spain के। और, और देखोगे अगर कंट्री स्टेट ऑफ Gibraltar को जो टच करता है, जो डिवाइड करता है, जो दो लैंड मास को डिवाइड करता है, वो, वो कौन सी कंट्री है, वो है मोरक्को। मोरक्को ये का इम्पोर्टेंट है, यहाँ की कैपिटल आपसे पूछी जा सकती है, करेंसी पूछी जा सकती है, कुछ फेमस शहर हैं तो वो भी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये है मेडिटेरेनियन सी जो मैं आपको अभी बता रहा था। तो चलें थोड़ा सा जूम इन मैप पे देखते हैं। और ये है यूरोप का अगेन मैप, जिसमें मैं आपको स्ट्रेट ऑफ Gibraltar दिखा रहा हूँ और Gibraltar भी। ये है आपका Spain यहाँ पे है तरीफ़ा, काइंड ऑफ कुछ पोर्ट हो सकते हैं छोटे छोटे, और कुछ लोकेशंस हैं। ये देख सकते हैं कि जहाज़ जो पानी के जहाज़ हैं, जो शिप हैं, कैसे आ, आती जाती हैं। इतना भी नैरो नहीं है बट नैरो पासेज है और काफ़ी इंपॉर्टेंट पास है स्ट्रेट ऑफ Gibraltar. और इस इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा आता है, JNU हमेशा आपसे पूछ सकता है। ज़रूरी नहीं है हर साल पूछे, बट कभी ना कभी पूछा जा सकता है। इतनी इंपॉर्टेंस है, अगर Spain से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो Gibraltar से बन सकता है या अरेबियन पेनिसुला से, ठीक है, कि Spain की आपकी डायरेक्ट Spain Spain की लोकेशन पूछ लेगा आपसे, ठीक है। और ये चीज़ देखिए, अब Gibraltar कहाँ है, आप देख रहे हो कि स्ट्रेट ऑफ Gibraltar यहाँ है, तो ये है Gibraltar. इतना नैरो सा आप देख सकते हो, छोटा सा ये जो पार्ट है ये बिलोंग करता है ग्रेट ब्रिटेन को, है ना। तो यहाँ पे है मोरक्को, देख सकते हो अफ्रीका की एक कंट्री है। और यहाँ पे आप देखो देखेंगे अटलांटिक ओशन, और ये जो स्ट्रेट ऑफ Gibraltar है मेडिटेरेनियन सी और अटलांटिक ओशन को जोड़ता है, दो वाटर बॉडीज़ को। आगे बढ़ें, अगेन थोड़ा सा और देखते हैं Gibraltar को, एक दो मैप में लगा रहा हूँ, थोड़ा सा आप देखिएगा। ये है Gibraltar, जितना ये ऑरेंज कलर में मार्क है, और ये है Spain, जैसे मैंने बताया स्ट्रेट ऑफ Gibraltar. और ये जो स्यूता है, ये इतनी सी लोकेशन, ये भी Spain को बिलोंग करता है। ये है मोरक्को, ठीक है, मेडिटेरेनियन सी। इतना समझ में आया आई होप। अगेन देखें थोड़ा सा जूम इन मैप Gibraltar का कुछ इस तरीके से है, चाकू की तरह आप समझ सकते हो, जो धार होती है उस तरीके से आप समझ, ये इस तरीके की शेप में है, ये है Gibraltar. और यहाँ पे है रॉक ऑफ Gibraltar, है ना, गवर्नर रेजिडेंस यहाँ है। और इतना ज़रूरी नहीं है, कुछ लाइट हाउस हैं, है ना, फोर्ट्रेस है, हेडक्वार्टर, लाइट हाउस यहाँ पे है। और लाइट हाउस आपको, आप सभी को पता होगा क्या यूज है। तो आप मुझे बताइएगा, Spain का एक बहुत ही फेमस लाइट हाउस है, उस लाइट हाउस का क्या नाम है, है ना। और हो सकता है वो लाइट हाउस हो क्या सकता है, वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। उसका आपको नाम मुझे बताना है कि वो कौन सी लाइट हाउस है जो इतनी फेमस है, वो है Spain की है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम समझते हैं Moors के बारे में। इसको भी आपको समझना ज़रूरी है, और कभी-कभी पूछ लेगा कि हु आर द Moors, है ना, तो आपको Moors के बारे में समझना है। तो अगर टर्म के एक टर्म के तरीके से देखा जाए Moors काफ़ी हम फेमिलियर होते हैं, हम समझते हैं, बट क्वाइट कंफ्यूजिंग होता है कि Moors हैं कौन, था कौन, है ना। तो एक यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, और इवन ये जो टर्म है मूर्स, वो literature, art and history books में भी आपको मिलता है। आप कभी हिस्ट्री बुक्स भी पढ़ते हो, आर्ट या लिटरेचर, वहाँ पे भी आप मूर्स के बारे में सुनते हो। अगर Spain के भी बारे में पढ़ोगे हिस्ट्री वगैरह, वहाँ पे भी आप मूर्स के बारे में पढ़ोगे। बट ये कभी भी एथनिसिटी या रेस से रिलेटेड नहीं है, है ना। और रिलेटेड किससे है? ये जो कॉन्सेप्ट है मूर्स का, वो डिस्क्राइब करता है alternatively reign of Muslim in Spain. जो मुस्लिम, जो नॉर्थ नॉर्दर्न अफ्रीका से लोग आए थे, जो मुस्लिम थे, उनका जो राइन था, है ना, उनका जो रूल था, उसी को डिस्क्राइब करता है मूर्स, उन्हीं को मूर बोलते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है यूरोपियन ऑफ अफ्रीकन डिसेंट, है ना, यूरोपियन जो मुस्लिम थे या यूरोपियन ऑफ अफ्रीकन, जैसे मैंने बताया था मोरक्को, बहुत सारे लोग मोरक्को से आए हुए थे। और क्वाइट इंटरेस्टिंग, जब आप शेक्सपियर की जो प्ले है काफ़ी फेमस ओथेलो, इस प्ले का नाम याद रखिएगा, कभी अभी आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है क्योंकि शेक्सपियर का प्ले है, और भी उनकी प्ले हैं, उनके बारे में आप पढ़िएगा, है ना। और कौन-कौन सी फेमस प्ले हैं जानिए। ये कुछ पिक्चर्स है, ये जो पिक्चर्स है इसी प्ले में एक कैरेक्टर है, है ना, जो कि एक वेनेटियन आर्मी के रूप में था, nineteen century African American actor Ella Aldridge के रूप में, है ना, जिसको डिपिक्ट किया गया था इसी टाइटल रोल के लिए। तो इस कुछ इस तरीके से थे, है ना। आप इस तरीके से अगर आपको समझना है तो आप समझ सकते हो। और ये जो रोल है ये पहली बार अपीयर हुआ था शेक्सपियर के जो प्ले था उसमें, है ना, परफॉर्मेंस में टाइम। तो इतनी सी बात है मूर्स के बारे में, आपको बस इतना क्लियर रखना है मूर्स कौन थे। मूर्स वही लोग थे, वो मुस्लिम जो राइन था उसको बोला जाता है, और वो, वो भी कहाँ, मुस्लिम इन Spain, वो कहाँ से आए थे, कहाँ से बिलोंग करते हैं, वो यूरोपियन ऑफ अफ्रीकन डिसेंट, है ना, अफ्रीकन लोग थे, ब्लैक पीपल, है ना, देख सकते हो जैसे कि पिक्चर में। आगे एक दो तस्वीरें मैं और लगा रहा हूँ ताकि आपसे क्लियर हो जाए। ये कुछ पेंटिंग है, आप देख सकते हो, और कुछ इस तरीके से डिपिक्ट किया गया है, फोर्ट वगैरह है, जब उनका राइन था मूर्स का, तो कुछ इस तरीके से। एक बहुत ही फेमस डायनेस्टी है उमायद करके, वो आगे मैं हालांकि मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो ये जो मूर्स थे इन्होंने क्या क्रिएट किया था, अरब एंडोलूशियन सिविलाइजेशन। आपको याद होगा, आप याद कीजिए, रिकॉल कीजिए, मैंने एंडोलूशिया समझाया था जो साउथ Spain का रीजन है। उन्होंने वहाँ पे जो सिविलाइजेशन जो भी बसाई थी अरब की इंडोनेशियन सिविलाइजेशन, इन्हीं मूर्स लोगों ने बसाई थी, है ना। और यहाँ पे सेटल्ड हुए थे एज ए रिफ्यूजी पहली बार तो इन द मैगरेब रीजन। जो रीजन कौन सा था, ये रीजन the region of North Africa, जैसे कि कंट्री आज का टाइम है, करंट टाइम में मोरक्को। ये टाइम कब था? बिटवीन 11 टू 17 सेंचुरी। तो इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, जो क्लियर है मूर्स कौन थे, वो नदर्न जो अफ्रीकन कंट्री के पीपल थे, वहीं से आए हुए रिफ्यूजी जो थे सेटल हुए थे कहाँ पे? एंडोलेशिया रीजन में, जिन्होंने कौन सी सिविलाइजेशन बसाई थी? एंडोलेशियन सिविलाइजेशन। एक ये पिक्चर है, काफ़ी फेमस कैस्टल है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, पढ़ाया भी था, दल द अल्हम्ब्रा। ये आपसे पूछा जा सकता है, क्वाइट काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में आप और पढ़िएगा। ये एक मूरिश पैलेस है और फोर्ट्रेस है जो कि कहाँ है? एंडोनेशिया के ग्रेनादा, ग्रेनादा में है। कहाँ पे? स्पेन में, है ना। ग्रेनादा कहाँ है? वो इंडोनेशिया वाले रीजन में। Was a describe by poets and pearl setting. ये पिक्चर्स है, काफ़ी क्लियर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग पिक्चर थी। तो आई होप कि मैं, मुझे लगा कि ये मुझे आपको दिखाना गया था। और इसका जो सोर्स है वो है नेशनल जियोग्राफिकल, है ना। तो काफ़ी ऑथेंटिक सोर्स से मैं इंफॉर्मेशन लेता हूँ आपको बताने के लिए, ताकि कोई भी कन्फ्यूजन कुछ भी ना रहे। इवन इसके बाद भी आपको कोई क्लियरिटी ना रहे, कोई भी कन्फ्यूजन है, आप डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आई होप यहाँ तक आपको बच्चों समझ में आ गया होगा कि मूर्स कौन थे, है ना, उन्होंने कौन सी सिविलाइजेशन बसाई थी और वो कहाँ से आए थे। क्या वो रिफ्यूजी थे? बिल्कुल हाँ, वो मगरेब रीजन, मगरेब रीजन, मगरेब अगर पूछा जाए वो रीजन कौन था, वो नॉर्थ अफ्रीका का जो रीजन है उसको मगरेब बोलते हैं। वहीं से आए हुए लोग, उन्होंने इंडोनेशियन सिविलाइजेशन बसाई थी जिनको मूर्स बोला गया। इतना क्लियर है हो आई होप। आगे बढ़ें। अब हम यहाँ पे समझेंगे स्पेन की ethnic composition और religion के बारे में, है ना। तो आप पहले कंपोजिशन देखते हैं, ethnic composition क्या है स्पेन की। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे दोस्तों, 86% जो लोग हैं वो स्पेनियार्ड हैं। स्पेनियार्ड कौन होते हैं? जो नेटिव लोग होते हैं, जो वहीं पे पैदा हुए होते हैं, है ना, वहीं के लोग होते हैं, नेटिव पीपल, राइट। तो और देखा जाए जो बाहर से आए हैं, जैसे मोरक्कन कंट्री है, आपने देखा था सदर्न में स्टेट ऑफ Gibraltar को जो टच करती है कंट्री, वहाँ से 1.8% लोग हैं एंड 1.3% रोमानियन है, ठीक है। रोमानियन आपको ये आपका होमवर्क है, आप इसको लोकेट कीजिएगा, आप मार्क कीजिएगा कि मैप पे कहाँ पे है ये रोमा रोमानियन एक कंट्री नहीं है, रो, रोमानिया कंट्री है, रोमानियन वहाँ की एथनिक सिटी है, ठीक है दोस्तों। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब आते हैं दोस्तों रिलीजन के बारे में अगर हम बात करें तो स्पेन में जो है कैथोलिज्म है ना, क्रिश्चियनिटी, आप समझिए जो लोग हैं वहाँ पे 67% लोग फॉलो करते हैं क्रिश्चियनिटी को, टोटल पॉपुलेशन ऑफ स्पेन, है ना।
और ये कौन से कैथोलिक हैं? ये हैं रोमन कैथोलिक क्रिश्चियन, है ना। हालांकि कुछ परसेंटेज प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन हो सकते हैं, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन, जैसे कि मैंने आप सभी को जब मैं आपको जर्मनी पढ़ा रहा था तब मैंने अच्छे से बताया हुआ था। और कौन कौन से, जैसे जब हम रसिया पढ़ेंगे वहाँ पे ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन के बारे में थोड़ा सा समझेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो काफ़ी परसेंटेज है अगर देखें twenty two between between twenty two twenty two percent जो लोग हैं वो एथीस्ट हैं या एग्नोस्टिक्स हैं। मतलब एग्नोस्टिक का मतलब यही होता है जो लोग आ, मानते हैं कि गॉड्स हैं बट वो अननोन है, वो गॉड कौन है वो अननोन है। एथीस्ट जो कि बिलीव ही नहीं करते कि गॉड एग्जिस्ट करता है। ये डिफरेंस है एथीस्ट एंड एग्नोस्टिक्स में, ठीक है दोस्तों, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन है Spain की जो एथीस्ट या एग्नोस्टिक्स है। अब देखा जाए इस्लाम के बारे में वहाँ पे बात करें तो अराउंड फोर परसेंट जो पॉपुलेशन है Spain की वो इस्लाम धर्म को फॉलो करती है और ये वहाँ की second most widely parties practised religion है, है ना। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए Spain की सेकंड लार्जेस्ट रिलीजन कौन सी है, है ना, तो आपको इस्लाम पता होना चाहिए। और ये डे बाय डे वहाँ पे ग्रो भी कर रहा है। आपने इसकी प्रॉब्लम भी देखी होगी, बहुत यूरोपियन कंट्री में, खासकर अभी फ्रांस में ही मुस्लिम लोगों को लेके कितना विवाद है। और जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन काफ़ी विवाद में भी थे। अभी रिसेंट में अगर आप करंट अफेयर फॉलो कर रहे होंगे और काफ़ी प्रोटेस्ट हुए हैं पाकिस्तान में भी उनके ख़िलाफ़ कुछ चीज़ें हैं और कुछ छोटे मोटे आतंकी हमले भी हुए हैं फ्रांस में, उसी को लेके लेके बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम हो रही हैं क्रिएट। चाकू से, हथियार से कुछ वहाँ के सोल्जर्स थे, यहाँ के लोग थे, उन, उनका मर्डर कर दिया गया है टेररिस्ट ग्रुप के द्वारा। तो ये सब चीज़ें कुछ तो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी होता है, बट आपको करंट अफेयर पे खासकर जो भी कंट्री आप पढ़ रहे हो उस पर नज़र गड़ाए रखना है। इसके लिए मैंने आपको बताया हुआ है एक चैनल, आप नोट कर लीजिए, वर्ल्ड अफेयर आपको फॉलो करना है। बहुत ही अच्छा चैनल है और ऑथेंटिक सोर्सेज से आपको पढ़ाते हैं। आपको सारी चीज़ें क्लियर रखनी है। आप ऐसा ना करें कि एक दिन बैठे सारा current affair, day by day थोड़ा थोड़ा करके आप करंट अफेयर से इंगेज भी रहें। थोड़ा सा टाइम आप ज़रूर दीजिए, क्योंकि जो आजकल के एग्जामिनेशन हो रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम, उसमें अराउंड टेन परसेंट तो पक्का है आपका करंट अफेयर से क्वेश्चन आने वाला है। तो ये मत आप भूलिएगा, क्योंकि आजकल एग्जामिनर आप ये भी जानना चाहते हैं आप कितना इंगेज हैं करंट के सिचुएशन से, कितना आपको नॉलेज है। ये तो स्टैटिक पार्ट है जो हम अभी पढ़ रहे हैं, आपको करंट भी इसके साथ साथ पढ़ते रहना है, राइट। तो जब आप स्टैटिक पढ़ लोगे, जो आ, आपको इम्पोर्टेंस पता होगी, है ना, जिस कंट्री के बारे में पढ़ रहे हो, इंडिया और पर्टिकुलर कंट्री के क्या रिलेशन है, वो भी आपको समझने हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप यूपीएससी की तैयारी करो, बट हाँ अपने आप को प्रिपेयर रखो हर चीज़ से, ठीक है। तो हम आगे बढ़ें।
आगे हम पढ़ने वाले हैं, इसी में मैं बताने वाला हूँ invasion of Muslim in Spain, है ना। तो एक जैसे मैंने आपको बताया था, एक बहुत ही फेमस डायनेस्टी है जिसको बोलते हैं द उमायद डायनेस्टी बोल सकते हो। तो उमायद जो डायनेस्टी थी, इन्होंने कॉन्क्वेस्ट किया था हिस्पानिया, ये पूरा Spain को नहीं, हिस्पानिया अगर बोले तो Spain ही है, हिस्पानिया बोला जाता था रीजन। इवन ये बोल सकते हो आइबेरियन पेनिनसुला, जिसमें आपका एंडोरा और स्टेट ऑफ सॉरी Gibraltar भी आता है और पोर्चुगल भी आता है, ठीक है। तो इन्होंने इन्वेजन किया था और आ, किस कब किया था, आ, किसके राइन में, एक बिस्गोथिक किंगडम रूलर हुआ करते थे किंग रॉड्रिक, है ना, जिसके आ, तभी ये कॉन्क्वेस्ट किया गया था। और ये इन्वेड इन्वेजन कब हुआ था, इन 1711 में, है ना, एट्थ सेंचुरी में आप मान सकते हो। और सेवन इयर्स की यहाँ पे भी आ, लड़ाई चली थी, यहाँ पे आप बोल सकते हो वॉर्स हुई थी। आप दूसरे सेवन ईयर ऑफ वॉर से आप कंफ्यूजन मत रखिएगा, और जिसमें आइबेरियन पेनिनसुला को कॉन्क्वेस्ट किया गया था। इसमें बस आपको समझने वाली जो बात है, ये आपको सेंचुरी ये बोल सकते हो या ये seven hundred seven eleven seven hundred eleven AD को याद रखना है कि इस टाइम पे जो इन्वेजन हुआ था Spain में, वो जो मुस्लिम इन्वेजन हुआ था या उमैयद कॉन्क्वेस्ट हुआ था, वो इसी टाइम में हुआ था एट एट सेंचुरी में। सपोज आपको कोई कुछ ऑप्शन मिलते हैं सेवन सेवन इलेवन या eight eight eleven, nine eleven और सिक्स इलेवन, फोर ऑप्शन मिलते हैं, है ना। तो आपको अगर पता होगा एट सेंचुरी है ना, तो सेवन इलेवन आपको पता होगा, तो आप राइट ऑप्शन तक पहुंच पाएंगे। कहने का मतलब ये है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए व्हेन उमैयद कॉन्क्वेस्ट हिस्पानिया, और चार ऑप्शन दे दिए दे दिए जाएं six eleven, seven eleven, eight eleven and nine eleven, तो ये चीज़ आपको याद रखनी, यही थोड़ी सी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो मुस्लिम रूल था Spain में, ये कब एंड हुआ, कब डिक्लाइन हुआ, ये एंड हो गया 1492 में, है ना, जब ग्रेनाडा को कंक्वर कर लिया गया था। और इसके बारे में आप थोड़ी सी हिस्ट्री और पढ़िएगा, मुस्लिम इन्वेजन, थोड़ा सा Moors के बारे में, तो आपको समझ में आएगा। और आने वाली मैं सीरीज़ में ऐसा नहीं है कि मैं नहीं पढ़ाऊँगा, कुछ मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा मैं ज़रूर पढ़ाऊँ। मैं आपको उतना ही पढ़ा रहा हूँ बच्चों जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारा सारी अगर पढ़ने को तो बहुत कुछ है, Spain की हिस्ट्री आप पढ़ते रहो, लेकिन उतना ही पढ़ो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, JNU के एग्ज़ाम से, EFLU के एग्ज़ाम से, जो आपसे पूछे जाने हैं, खासकर लैंग्वेज पर्सपेक्टिव से। ठीक है बच्चों, तो ये दो डेट तो आप याद रखिएगा, सेवन इलेवन। तो एक इस डायनेस्टी डायनेस्टी के बारे में पढ़िएगा, उमैयाद डायनेस्टी काफ़ी फेमस डायनेस्टी है और ये कहाँ से आई थी, कैसे कंक्वर किया था, इसके बारे में जब मैं मिडिल एशिया पढ़ाऊँगा तब थोड़ी सी डायनेस्टी के बारे में हम जिक्र करेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा कि मुस्लिम इन्वेजन कैसे हुआ था और कब हुआ था। ठीक है, बस आपको कब हुआ था ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों Spain की लैंग्वेज के बारे में। तो Spain की जो लैंग्वेज है, ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसको बोलते हैं कैस्टिलियन, जिसको हम इंग्लिश में जो हमें जैसे हम स्पेनिश बोलते हैं वो ऑफिशियली उसको जाना जाता है कैस्टिलियन या कैस्टिलियानो, है ना। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, इसकी सही प्रोनाउंसिएशन अगर आपको पता है वो भी आप देख सकते हैं। तो अगर आप अपने रेफरेंस से पढ़ना चाहते हैं, कैस्टेलियन अप्रॉक्सीमेटली इंग्लिश जो स्पेनिश है लगभग थोड़ा सा सेम है, तो थोड़ी सी प्रोनाउंसिएशन चेंज होती है, बाकी फन लैंग्वेज है, लिटरली बहुत मज़ा आता है स्पेनिश पढ़ने में, है ना। तो काफ़ी इजी भी है आपको लर्न करना। तो it is the country's most widely spoken language. अगर बात करें तो बात करें तो जो कैस्टिलियन है स्पेनिश आप सभी को पता होगा, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा नेटिव स्पीकर हैं, अराउंड 500 मिलियन नेटिव स्पीकर हैं इसके स्पेनिश लैंग्वेज के, और आउटसाइड भी बोला जाता है Spain के, है ना। तो इसको किस नाम से जानते हैं, अगर Spain में जाओगे तो स्पेनिश जो लैंग्वेज है उसको कैस्टिलियन के नाम से जानते हैं। और यहाँ यहीं से क्वेश्चन बनता है दोस्तों, है ना, कि ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ Spain, तो वहाँ पे स्पेनिश नहीं दिया होगा ऑप्शन, वहाँ पे कैस्टिलियन दिया होगा। अगर यह किसी भी बच्चे को पता होगा तो राइट आंसर टिक करके आएगा, नहीं तो रॉन्ग टिक करेगा, राइट। तो अगर आपको इस वहाँ पे आ, दिया हो कैस्टिलियन या और कोई अदर लैंग्वेज, तो आपको राइट ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, तो आगे हम देखें कुछ रीजन हैं जहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेजेस और भी बोली जाती हैं, जो कि कुछ ऑटोनोमस रीजन भी हैं Spain में, तो वहाँ पे भी उनकी अपनी अलग लैंग्वेज है। जैसे है कैटलन, है ना, जो कैटलोनिया, कैटलोनिया की कैपिटल क्या है आप लोग मुझे बताओगे, मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, काफ़ी फेमस है और कैटलोनिया का रीजन भी काफ़ी फेमस है। क्यों इम्पोर्टेंट है ये भी आपको मुझे बताना है। तो यहाँ पे कैटलन लैंग्वेज बोली जाती है, है ना, कहाँ और कहाँ पे बोली जाती है कैटलन, जो बैलरिक आइलैंड मैंने आपको समझाया था, इसके जस्ट लास्ट वाली वीडियो में, पिछली वीडियो में मैंने आपको बैलरिक आइलैंड्स भी समझाए थे।
वैलेंशियन, सिंपल सी बात है, जो वैलेंशियन लैंग्वेज है वो वैलेंसिया में बोला जाता है, जो गैलेशियन लैंग्वेज है वो है गैलेशिया में बोला जाता है। ये रीजन्स हैं जहाँ पे ये अलग अलग लैंग्वेज है। ऐसे ही है बास्की, जिसको इस एस्केरा भी मिले, अगर ऑप्शन में एस्केरा भी मिले तो उसको आपको बास्की इस तरीके से समझना है, इसको एस्केरा बोले या बास्की बोलो, तो ये जो बास्की कंट्री है ये, ये एक ऑटोनोमस रीजन है, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे एक काफ़ी शहर, काफ़ी इम्पोर्टेंट शहर है, ठीक है दोस्तों। तो वो चीज़ आपको समझना है कि उस शहर के बारे में आपको पढ़ना है और उस शहर के बारे में आपको मुझे बताना है कि ये जो कंट्री है बास्की कंट्री में वो कौन सा फेमस शहर है जिसके बारे में हमें जानना चाहिए और क्यों इम्पोर्टेंट है, है ना। तो ये चीज़ आपको समझनी है। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपसे और करता हूँ। क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछा जाएगा, इनमें से कौन सी स्पेनिश ऑफ स्पेन की ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। चार ऑप्शन दिए होंगे जिसमें से तीन करेक्ट ऑप्शन होंगे स्पेन की जो ऑफिशियल लैंग्वेज होगी और एक नहीं होगा, ठीक है। आपको हमेशा क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। तो वहाँ पे तीन ऑफिशियल स्पेनिश लैंग्वेज दी होगी, एक नहीं होगा, तो आपको एक आ, जो राइट आंसर होगा जो नहीं है उसको सिलेक्ट करना होगा। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं स्पेन में जो बोली जाती हैं। तो आप सभी लोग एक काम कीजिएगा, अगर आपको पता है विदाउट गूगल हेल्प, आप कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन को ज़रूर से ज़रूर सभी लोग अटेम्प्ट कीजिए कि जो स्पेन की ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो कौन-कौन सी हैं। Write down in the comment box right now, pause the video, right, and note down in your notebook also for the future reference when uh, you are revising your uh, courses, है ना। जब आप रिवीजन कर रहे हो तो आप इसको एक क्रिस्प एंड डिस्क्रिप्टिव वे में लिखें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसी भी एग्जामिनेशन में। ऑफिशियल लैंग्वेज तो आपको सभी कंट्री की पता होनी चाहिए, खासकर स्पेन की तो इंटरेस्टिंग है क्योंकि का, काफ़ी सारी हैं जो भी हैं चार पांच, वो आपको लिखना है और आपको कमेंट बॉक्स में भी बताना है। अगर किसी भी बच्चे को नहीं पता है तब वो गूगल की हेल्प लेके और सबसे पहले कमेंट बॉक्स में लिखेगा एंड then अपने नोटबुक में लिख सकता है, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे आप। लेकिन ये क्वेश्चन सभी को अटेम्प्ट करना है। कुछ बच्चे हैं जो अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन का आंसर देते हैं। मैं उन सभी बच्चों से अपील करता हूँ कि जो भी बच्चे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं वो पूरा तो देखें देखें पहली बात, और जो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ उसका उसको भी अटेम्प्ट करें। इससे होगा क्या, जब आप अटेम्प्ट करोगे, सर्च करोगे, पढ़ोगे और लिखोगे, ये आप कभी भूलोगे नहीं। अगर इनकेस आप भूलते हो, जब ये लैंग्वेजेस आपके सामने आएंगी, जो क्वेश्चन ये जो आप ऑप्शन में आपके सामने आएंगे, तो आप तुरंत रिकॉल कर लोगे फटाफट, आपको राइट आंसर अपना मिल जाएगा। आप बात कर लें एक बार लैंग्वेज फैमिली की, तो जो स्पेनिश लैंग्वेज है या कैस्टिलियन बोल लीजिए, ऑफिशियल जो लैंग्वेज है, ये बिलोंग करती है इंडो यूरोपियन को। बस इतना समझना है, इतनी सी बात है। जो इसकी स्क्रिप्ट है वो है लैटिन स्क्रिप्ट। कुछ भी टफ नहीं है, कुछ भी कंफ्यूजन इसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो अब ये स्पेनिश जो लैंग्वेज है क्वाइट इंटरेस्टिंग कुछ फैक्ट है, जैसे मैंने बताया कि 500 मिलियन नेटिव स्पीकर हैं। नेटिव स्पीकर वही हैं जो बॉर्न एंड ब्रॉटअप से शुरू से ही बोलते हैं, है ना। और ये कहाँ पे बोला जाता है? मेनली इन स्पेन में है नेटिव स्पीकर इसके, और अमेरिकास। जब मैं अमेरिकास बोलता हूँ उसमें दोनों कॉन्टिनेंट आ जाते हैं, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे स्पेनिश लैंग्वेज बोली जाती है और काफ़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे वहाँ पे बोली गई है लैंग्वेज। इवन मैं आपको बताऊं, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में ये सेकेंड मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है। वहाँ पे नेटिव स्पीकर भी मिल जाएंगे आपको uh, अमेरिका में भी स्पेनिश लैंग्वेज के, आफ्टर इंग्लिश, राइट। और इन द वर्ल्ड, है ना, ये second most spoken native language है दोस्तों, आफ्टर मैंडरिन जो कि चाइनीज लैंग्वेज है। एंड ये फोर्थ मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है आफ्टर इंग्लिश, मैंडरिन जो कि चाइनीज है, एंड हिंदी, ठीक है। तो ये फोर्थ मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है। हालांकि इस फैक्ट को थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो इंग्लिश, हिंदी या चाइनीज़ है ऊपर नीचे होते रहते हैं, बट आपको इतना पता होना चाहिए कि जो मैंडरिन लैंग्वेज है वो मोस्ट स्पोकन नेटिव स्पीकर है, क्योंकि चाइना की इटसेल्फ इतनी पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड में, चाइना खुद नंबर वन पे है, ठीक है। उसके बाद इंडिया आता है, इवन बाकी और भी कंट्रीज़ हैं, और इंग्लिश तो इंटरनेशनल लैंग्वेज है, तो इसलिए भी इस लिस्ट में है, ठीक है। आई होप इतनी सी बात आपको क्लियर हो गई होगी लैंग्वेज के मामले में, राइट। तो आज के लिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और क्योंकि मुझे आपको अच्छे से समझाना था इसलिए मैंने और स्लाइड नहीं ली और कोई टॉपिक्स नहीं लिए, और क्योंकि ये भी होता है रीज़न क्योंकि वीडियो थोड़ी लेंदी हो सकती है और मैं अपने होम टाउन में हूँ, मैं दिल्ली में नहीं हूँ दोस्तों, है ना। तो अपलोडिंग करने में थोड़ा इशू आ सकता है क्योंकि नेटवर्क इशू है और मैं इसको मोबाइल डेटा से अपलोड करने वाला हूँ। वहाँ पे वाईफाई की अवेलेबिलिटी थी तो जल्दी जल्दी हो जाती थी चीज़ें, तो यहाँ पे थोड़ा सा स्लो है, लाइट की भी थोड़ी इशू होता है electricity, but I will manage for you guys, but आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से रखें।
और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, है ना, और पार्टिसिपेट ज़रूर करें जो भी मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ। और अगर आपके अपने खुद के डाउट हैं आप बेझिझक पूछ सकते हो। और जिन बच्चे जिन बच्चे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा इसकी पहले की भी वीडियो भी देखें, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। दूसरा, मैं ऑलरेडी दो कंट्रीज़ कवर कर चुका हूँ, जर्मनी एंड फ्रांस, उसकी पूरी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, जीके की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एंड प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन भी डिस्कस किए गए हैं सभी के। तो उसको आप देखिए, काफ़ी हेल्पफुल होगा, आपकी प्रिपरेशन मजबूत होगी और आपको अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा। फिर आप चाहे जहाँ पे भी कोई भी मॉक टेस्ट दें, कुछ भी, आप इजीली क्रैक कर पाएंगे, है ना। तो ये रही बात आज की, है ना, इस सीरीज में। तो आज इस वीडियो वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और मैं आप सभी से अलविदा कहना चाहता हूँ। फिर मिलते हैं जल्दी ही दोस्तों। आ, बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। Thank you for watching, thank you. मैं पुनीत तिवारी साइनिंग ऑफ।